Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। तो आज की मार्केट में भी वही देखने को मिला है कि जो हमने कल डिस्कशन की थी एग्जैक्टली उन्हीं लेवल्स पे मार्केट ने काम किया, एग्जैक्टली वैसे ही मार्केट में ट्रेड्स बने और आज अच्छे खासे मूव्स भी थे। जो डेली प्रॉब्लम रहती है ना मार्केट रेंज में थी, आज बहुत अच्छे मूव थे, ऑप्शन डबल भी हुए हैं। आज जो एग्जैक्ट ट्रेड्स हमने डिस्कस किए थे वहां से ऑप्शन डबल भी हुए हैं। Nifty में टॉप बॉटम दोनों ही हमारे लेवल्स थे। कहां तक रैली आएगी बार बार मैं आपको बताते हुए आ रहा हूं, अगर आप हमें रेगुलर फॉलो कर रहे हैं डेली मैं आपको एक ही चीज बता रहा हूं कि 22,520 एक बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है, वहां जाके मार्केट स्ट्रगल करेगी और जैसे ही मार्केट वहां आपको रिवर्सल का साइन दे रिवर्सल प्ले करो। और आज जो रिवर्सल आया है वहां पे ऑप्शन डबल हुए हैं इजीली। तो होप आपने अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा, क्योंकि इससे बेटर सेटअप पॉसिबल ही नहीं है। कोई आफ्टर मार्केट भी ढूंढने जाएगा ना, इससे बेटर लेवल्स नहीं बता सकता आपको। भाई टॉप जब एग्जैक्टली इस लेवल पे लगा है जो हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है 22,520, आफ्टर मार्केट कोई इससे अलग क्या लेवल बता देगा। बॉटम भी हमारा लेवल था 22,350, मिड में मार्केट ने एक लेवल पे काम किया है यहाँ भी, और डे एंड में भी जहाँ तक फॉल आया जो हमारा टारगेट था 22,430। ये तीनों हमारे लेवल थे और इन्हीं तीनों लेवल पे काम हुआ है Nifty में। Bank nifty में भी लेवल्स पे ही काम हुआ है, वो भी डिस्कस करूंगा। लेकिन देख लो यार, मैजिकल है, इसे मैजिक नहीं कहोगे तो क्या कहोगे। हमसे बेटर लेवल्स आपको गारंटीड नहीं मिलने वाले हैं, डेली प्रूव करता हूं मैं। आज भी वही दिन था, एक दिन की कहानी नहीं है। जो लोग फॉलो करते हैं उन्हें रेगुलर पता है कि भाई मार्केट काम तो हमारे लेवल्स पे ही करेगी, बस आपको सेटअप को फॉलो करना है। तो डिटेल में इंट्राडे मार्केट भी डिस्कस करेंगे, bank nifty की एक्सपायरी थी उसकी बात भी करेंगे, एंड अब कल Nifty की एक्सपायरी है, क्या दिखता है मार्केट में, क्या फाइनली ब्रेकआउट मिलने वाला है, क्योंकि बहुत बार लेवल टेस्ट हो चुका है तो उसकी बात भी करेंगे, एंड ओवरऑल क्या सेटअप कल आपको एक्सपायरी में यूज़ करना है वो भी बात करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है, ध्यान से पूरी वीडियो ज़रूर देखें। लेकिन सबसे पहले यार डेली इतना परफेक्ट सेटअप देते हैं ना, लाइक तो कर ही सकते हो ना वीडियो को, इतना तो कर ही सकते हो, फ्री है, कुछ लगता नहीं है। और दूसरा, अगर आप चैनल पे नए हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, क्योंकि हमसे बेटर एनालिसिस आपको नहीं मिलने वाला है, ये हम डेली प्रूव करते हैं। अब कल की वीडियो जाके देखो, आपको सेम लेवल्स मिलेंगे और सेम सेटअप मिलेगा जो भी हम डिस्कस करेंगे। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर आप daily best possible analysis miss नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं, देखिए क्या हुआ मार्केट में और क्या हमारी डिस्कशन थी। गैप डाउन ओपनिंग, मॉर्निंग में फॉल आ रहा है, लेकिन इस फॉल को हम चेज नहीं कर सकते थे क्योंकि हमारा टारगेट आ गया, एंट्री बनाने का मौका ही नहीं मिला। जैसे ही ब्रेकडाउन मिला है हम ऑलमोस्ट हमारे टारगेट पे आ चुके थे। फिर मार्केट इस लेवल पे सपोर्ट लेती है। अब मैंने ये चीज़ आपको समझा रखी है ना कि ट्रेड बनाना है तो लेवल से बनाना है, और फिर कैसे बनाना है, लेवल पे जैसे मार्केट रिएक्ट करेगी। यहाँ मार्केट ने क्या किया, लेवल पे लेवल को होल्ड किया, यहाँ से रिवर्सल का साइन दिया, तो यहाँ से रिवर्सल प्ले करो ना, कौन मना कर रहा है। मार्केट की डायरेक्शन को फॉलो करना है, लेवल पे वेट करना है और फिर मार्केट लेवल पे जैसे रिएक्ट करे उसके थ्रू ट्रेड बनाना है। वेट करते होल्ड किया मार्केट ने, यहीं से आप रैली में एंट्री कर सकते थे, बहुत अच्छी रैली। सेकंड चीज, नेक्स्ट लेवल था ट्वेंटी टू फोर थर्टी, इसका भी ब्रेकआउट दिया मार्केट ने, लेवल पे मार्केट आके रिट्रेस भी करती है और फिर यहाँ से भी फर्दर गजब की रैली, ये रैली भी आप कैच कर सकते थे और परफेक्ट डे हाई पे आप कॉल से एग्जिट भी हो सकते थे। क्योंकि मैंने एक चीज़ आपको बार बार कही है, आप कहीं पे भी कॉल की एंट्री करो, यहाँ पे आपको एग्जिट हो जाना है। ये आपका एग्जिट पॉइंट है कॉल के लिए। ट्वेंटी टू फाइव ट्वेंटी के अबव हमें मार्केट जाती हुई नहीं दिखती है। ये एक बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस लेवल है। ऑप्शन चेन में भी यहीं पे रेजिस्टेंस है, वन डे टाइम फ्रेम पे रेजिस्टेंस है, इंट्राडे लेवल है, सुपर ट्रेंड की वन डे टाइम फ्रेम पे रेजिस्टेंस है, इतनी सारी चीज़ें हैं। तो इसीलिए तो कहा था कि भाई यहाँ पे तो एग्जिट हो ही जाना है, चाहे कुछ भी हो। और अगर मार्केट यहाँ रिवर्सल का साइन दे, यहाँ आके रेजिस्टेंस फेस करे, तो यहाँ से रिवर्सल में आप फॉल भी प्ले कर सकते हो। और फॉल का टारगेट क्या होगा, ट्वेंटी टू फोर थर्टी। तो दिन का बेस्ट ट्रेड था ये, बिल्कुल टॉप पे। पहली चीज़ आपको पता है कॉल से एग्जिट हो जाना है, और फिर मार्केट ने जैसे ही साइन दिया कि भाई मार्केट यहाँ फिर से रेजिस्टेंस फेस कर रही है, स्ट्रगल कर रही है, प्ले करो ना रिवर्सल। कल बताया था, ये ट्रेड क्लियरली डिस्कस किया था और टारगेट भी बताया था twenty two four thirty, perfect trade. और आज अच्छा मूव आया है, देखो मूव नाइन्टी पॉइंट्स का है, लेकिन यहाँ पे रिटर्न हंड्रेड परसेंट भी मिला है, उससे अबव भी मिला है, टू एक्स हुए हैं यहाँ पे ऑप्शन। एट द मनी की बात कर रहा हूँ, आउट ऑफ द मनी की तो मैं बात भी नहीं कर रहा, एट द मनी पे डबल हुए हैं ऑप्शन। तो होप आपने Nifty में अच्छे ट्रेड्स बनाए होंगे। बेस्ट पॉसिबल सेटअप यही था, आप देख लो कहीं कुछ भी अलग है क्या जो हमने डिस्कस किया था उसके अलावा, यही चीज़ें बात की थी। चाहे हमने लोअर साइड से प्ले ना किया हो यार, ये ट्रेड तो पता ही था ना आपको, बस ट्रस्ट एंड ट्रेड की कहानी है। क्या आप सेटअप पे ट्रस्ट कर सकते हो कि भाई यहाँ तक रैली आ रही है, नहीं मार्केट यहाँ पे ब्रेक कर देगी, क्या होगा? भाई सेटअप क्या कहता है, अगर मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करेगी प्ले करो रिवर्सल, फॉल के लिए ट्रेड बनाओ, और वही फॉल देखने को मिला है। और टारगेट भी देख लो, ऐसा नहीं कि रैंडमली कहाँ तक फॉल आएगा, हर लेवल पे काम हुआ है, टारगेट भी आपको पता था और वहीं टारगेट तक फॉल आए। तो इससे ज़्यादा क्या चाहिए आपको?
क्योंकि काम तो मार्केट इन्हीं लेवल्स पे करने वाली है। बस क्या आप वेट कर सकते हो या आप रैंडम ट्रेड लेते रहोगे, वो प्रॉब्लम आपको सॉल्व करनी पड़ेगी, क्योंकि सेटअप तो आज फिर से परफेक्ट था। कैसे आपने ट्रेड्स बनाए ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताएं, क्योंकि आज लॉस नहीं हो सकता था यार अगर आप सही ट्रेड बनाते। आज बिल्कुल लॉस नहीं होना चाहिए था आपको। Nifty की बात होगी, हो सकता है सर सिर्फ Nifty पे लेवल्स पे काम हो गया हो, bank nifty देख लो यार, bank nifty की भी बात कर लेते हैं। यहाँ भी मॉर्निंग में गैप डाउन ओपनिंग, मॉर्निंग में फॉल आ रहा है, दो रेड कैंडल्स बनी, यहाँ भी हम फॉल के लिए एंट्री नहीं कर सकते थे। क्यों? 47,250 यहाँ पे सपोर्ट लेवल था, वही टारगेट था, तो यहाँ हम इतना नियर बाय हैं, सिर्फ टारगेट बचा था सिर्फ 20 पॉइंट्स का, 30 पॉइंट्स का, और जो लेवल था जिससे एंट्री थी या फिर जो हमारा यहाँ पे एसएल वाला लेवल होगा वो काफ़ी दूर था, तो यहाँ पे भी ट्रेड नहीं था, ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स दूर था वो, तो रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे था नहीं, तो मॉर्निंग में कोई ट्रेड नहीं है अभी तक। लेकिन फाइनली ट्रेड मिलता है। यहाँ भी देखो लेवल का ब्रेकआउट कंफर्मेशन, लेवल पे मार्केट ट्रेस करती है। क्या लेवल है? 47,430। रैंडम कुछ नहीं हो रहा है, मॉर्निंग में कोई ट्रेड नहीं है, ट्रेड है यहाँ पे। लेवल को मार्केट ने ब्रेक किया कंफर्मेशन के साथ, एक बार डिप भी आ रहा है। अब डिप में डरना नहीं है क्योंकि डिप में कोई बहुत बड़ा फॉल नहीं आया है, मार्केट भाई लेवल तक आई है, लेवल को टेस्ट करने, और लेवल को फिर होल्ड किया है। यहाँ से प्ले करो रैली, और रैली में टारगेट। अब कमाल देखो, पूरा वीक अगर आप देखोगे ना, bank nifty में मैंने आपको क्या बताया था, bank nifty में हम रैली करेंगे 47,680 तक। कल भी वही टॉप बना था, आज भी वही टॉप बना, वहीं तक रैली आई, परफेक्ट ट्रेड था अपसाइड के लिए, और वहां जाके मार्केट स्ट्रगल भी करती है। ऐसा नहीं कि लेवल पे मार्केट काम नहीं कर रही। ये हमारा पोजिशनल टारगेट था, Nifty का पोजिशनल टारगेट भी आया, bank nifty का भी आया, और दोनों जगह से फिर हमें रिवर्सल भी देखने को मिला। यहाँ भी फॉल आपको लग रहा होगा छोटा ही है, लेकिन यहाँ पे भी ऑप्शन 50 टू 60% मूव किए हैं। तो होप आपने bank nifty में भी अच्छे ट्रेड्स बनाए होंगे, क्योंकि फिर से वही बात है कि बेस्ट पॉसिबल सेटअप तो यही है। बस आप अगर सही जगह ट्रेड बनाओगे तो प्रॉफिट बना लोगे, अदरवाइज इससे ज़्यादा तो कुछ हम नहीं कर सकते यार। लेकिन आज की मार्केट हो चुकी है, हमारा काम यहाँ ख़त्म होता नहीं है। कल क्या करना है, और एक चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग हो रही है कि भाई हम बहुत बार 22,520 को टेस्ट कर चुके हैं, ठीक है, कंटिन्यूस टेस्ट करते हैं, यहाँ तक आते हैं, यहाँ से फॉल करते हैं, हर बार हो रहा है ये। अब कल है एक्सपायरी, एक्सपायरी में किस डायरेक्शन में कितना बड़ा मूव आ जाए ना, ये कभी गेस नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन कुछ भी हो सकता है मार्केट में, स्पेशली सेकेंड हाफ में तो जब पोजीशंस काटने का लास्ट दिन होता है ऑप्शन राइटर्स के लिए, तो सडनली बहुत बड़े मूव्स आ जाते हैं। तो कल का सेटअप डायरेक्टली डिस्कस कर लेते हैं, क्या सेटअप है, क्या लेवल से क्या ट्रेड्स हैं, चलिए बात करते हैं। लेकिन एक चीज़, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, देख लो आपके सामने है, बताया था ना बेस्ट सेटअप एक दिन पहले, आज भी बताऊंगा, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। देखो इमीडिएट लेवल्स 22,450 पहला लेवल है। अब भाई ये कहाँ से आ गया, अभी तक तो 22,430 लेवल था, लेकिन कल है एक्सपायरी, एक्सपायरी में हम यूज़ करते हैं Nifty में फिफ्टीज़ के लेवल। तो कल पहला लेवल है 22,450, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट लेवल है 22,500 और इसके अबव भी लेवल है कल। अभी तक मैं आपको क्या कह रहा था, 22,520 के अबव लेवल ही नहीं है, नहीं जा सकती मार्केट। लेकिन भाई इतनी बार टेस्ट हो चुका है लेवल, और सेकेंडली कल एक्सपायरी भी तो है, तो जा भी सकती है मार्केट। तो उसके अकॉर्डिंग नेक्स्ट लेवल 22,550। जब लेवल वीक हो रहा होगा तो मैं वो भी बताऊंगा, अभी वीक हो रहा है धीरे धीरे लेवल जब इतनी बार टेस्ट हो चुका है। और उसके बाद 22,600, ठीक है। सपोर्ट की बात करें, क्या सपोर्ट होगा फिफ्टीज़ का लोअर साइड 22,400, उसके बाद आज का डे लो 22,350। ये सारे लेवल्स हैं। ट्रेड कैसे बनेगा, बहुत ही सिंपल है, ध्यान से समझना भाई। अभी क्लोजिंग 22,450 के बिलो आई है, अगर कल इस लेवल को अपसाइड ब्रेक कर देते हैं तो आएगी Nifty में रैली, और रैली में targets क्या होंगे कल भाई, ये फिफ्टीज़ के लेवल ही तो हमारे टारगेट है। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करना है और रैली को कैच करना है। एंट्री कहाँ से है, जहाँ भी ओपनिंग हो। अभी तो जहाँ पे मार्केट उसके अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं। मान लो ओपनिंग 22,480 पे हो जाती है, तो इसके नियर बाय फिफ्टीज़ के लेवल कौन से हैं, अपसाइड है 22,500 और लोअर साइड है 22,450। सिंपली देखना है जहां ओपनिंग हो उसके बाद क्या अपसाइड लेवल को मार्केट ब्रेक कर रही है। अगर अपसाइड लेवल को ब्रेक करेगी यानी मार्केट रेजिस्टेंस ब्रेक करेगी, तो फिर मार्केट में रैली आएगी। Nifty हमारे लिए बुलिश है और फिर आपको अपसाइड डायरेक्शन में कॉल्स के ट्रेड बनाने हैं और टारगेट वही फिफ्टीज़ के लेवल 22,550 और 22,600। और कल मैं एंट्री के लिए मना भी नहीं कर रहा हूँ कि 22,520 के अबव एंट्री नहीं बनानी है, बना सकते हो। एक्सपायरी भी है, वीक भी हो रहा है लेवल, तो अगर फिर से जाएगी मार्केट एक बार तो इसमें लेवल ब्रेक हो सकता है, तो ट्रेड आप बना सकते हो। एंट्री लेवल क्या है 22,500। अगर 22,500 अपसाइड ब्रेक होगा, रैली में एंट्री, बुलिश एंट्री, और फिर अपसाइड लेवल्स फिफ्टीज़ के आपके टारगेट होंगे। छोटे छोटे टारगेट दिख रहे हैं 50-50 के, लेकिन ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के थ्रू जहां तक मार्केट लेके जाए वहां तक आप अपनी पोजीशन को कैरी कर सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको मैक्सिमम प्रॉफिट कैच करा देगा। तो ये तो बात हुई अपसाइड की। लोअर साइड फॉल कब आएगा भाई, ओपनिंग यहाँ हुई, इसके बाद सपोर्ट है ये, अगर सपोर्ट ब्रेक होगा तो फॉल आएगा, रेजिस्टेंस ब्रेक होगी तो रैली, सपोर्ट ब्रेक होगा तो फॉल आएगा। फॉल में भी टारगेट वही फिफ्टीज़ के लेवल है लोअर साइड, और यहाँ भी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करके फॉल को आपको कैच करना है। तो सेटअप बहुत सिंपल है, फिफ्टीज़ के लेवल मार्क करने पहली चीज़, उसके बाद जहां ओपनिंग हो उसके नियर बाय फिफ्टीज़ के लेवल देखना है, और फिर अपसाइड लेवल ब्रेक हो तो रैली आएगी, लोअर साइड लेवल ब्रेक हो तो फॉल आएगा। इतना सिंपल सेटअप है, इससे सिंपल कोई बता भी नहीं सकता, और यही सेटअप पे मार्केट काम भी करेगी, तो यूज़ कर लेना।
ठीक है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं होना चाहिए, सिंपल था, कुछ हो तो पूछ लेना, बता भी दूंगा। अब ये बात हुई चार्ट्स पे, ऑप्शन चेन डाटा क्या बता रहा है वो भी देख लें एक बार। चलिए ऑप्शन चेन पे आ जाते हैं। भाई Nifty की ऑप्शन चेन क्या बता रही है। अब यहाँ देखो रेजिस्टेंस, भाई रेजिस्टेंस तो डेली वही है 22,500 पे, 2,63,000 हुआ है कॉल साइड, पुट साइड 90,000, तो मोर देन 1.7 लाख का गैप है, तो भाई बहुत मेजर रेजिस्टेंस है यहाँ तो। तो यहाँ से हमें एक और न्यू ट्रेड मिल रहा है। क्या न्यू ट्रेड मिल रहा है? कल मैंने आपको कहा था भाई 22,520 आए मार्केट और यहाँ रेजिस्टेंस का साइन दे, कोई भी रेड कैंडल बन जाए तो वहां से रिवर्सल में फॉल के लिए ट्रेड बनाओ। सेम चीज़ 22,500 पे करनी है। कल मान लो मार्केट में रैली आ जाती है 22,500 तक और यहाँ आके मार्केट रेड कैंडल बना देती है कि भाई लेवल पे मैं रेजिस्टेंस फेस कर रही हूँ, तो यहाँ टॉप से आप रिवर्सल के लिए, फॉल के लिए ट्रेड बना सकते हैं। न्यू ट्रेड मिल रहा है। अभी तो जो हमने चार्ट्स पे बात की वो ट्रेंडिंग ट्रेड्स की बात की, लेकिन ऑप्शन चेन ये बता रही है कि भाई 22,500 पे मेजर रेजिस्टेंस है। अगर इस रेजिस्टेंस पे आके मार्केट रेड कैंडल बनाएगी, यानी मार्केट सच में यहाँ रेजिस्टेंस फेस कर रही है, तो आप रिवर्सल में फॉल के लिए ट्रेड बना सकते हैं। इसका एसएल भी समझा देता हूँ कि ट्रेड तो बन गया, इसका एसएल कैसे रहेगा वो अभी चार्ट्स पे बात करेंगे। एक बार ऑप्शन चेन पूरी देख लेते हैं फिर चार्ट्स पे बात करेंगे। लेकिन पहला ट्रेड आपको होप क्लियर है कि ये रेजिस्टेंस है, अगर मार्केट ने यह रेजिस्टेंस फेस की तो यहाँ से आप रिवर्सल में फॉल के लिए ट्रेड बना सकते हैं। सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट 22,400 पे अब धीरे धीरे बनने लग गया है। अभी तक तो वीक था लेकिन आज ठीक ठाक है। 1,58,000 हुआ है पुट साइड, कॉल साइड 1,04,000, तो मोर देन 50,000 हुआ का गैप है, तो इसलिए अभी सपोर्ट 22,400 पे है, उतना मेजर नहीं है। देखो यहाँ जो गैप है 22,500 पे 1.7 लाख का है और यहाँ पे कंपैरेटिवली सिर्फ 53-54,000 का है, तो उतना मेजर सपोर्ट नहीं है कि यहाँ से आप रिवर्सल ट्राई करो, लेकिन अभी सपोर्ट है और अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो बड़ा ट्रेंडिंग फॉल आएगा। इसको हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से रिवर्सल वाला ट्रेड नहीं है, लेकिन अगर ये ब्रेक हुआ तो बड़ा ट्रेंडिंग फॉल मार्केट में आ सकता है। तो ओवरऑल कल के लिए मार्केट की ये रेंज है, बड़ा मूव तब आएगा जब ये रेंज ब्रेक होगी, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा था कि भाई एसएल कैसे रखते हैं रिवर्सल वाले ट्रेड में, ठीक है। एग्जांपल लेते हैं, ये हमारा लेवल था, यहाँ आके मार्केट ने रेड कैंडल बनाई, रिजेक्शन फेस की, रेजिस्टेंस फेस की। मान लो आपने यहाँ इस कैंडल पे ट्रेड बना लिया, ठीक है, यहाँ पे आपने एंट्री कर ली, तो आपका एसएल क्या होगा? टारगेट तो आपको पता था ये टारगेट है, लेकिन आपका एसएल क्या होगा? मान लो मार्केट यहाँ से एक बार फिर से अप मूव करने लगती और एक ग्रीन कैंडल लेवल के अबव क्लोज हो जाती, वैसे हुई नहीं है, लेकिन अगर हो जाती तो वो आपका एसएल होता। तो ऐसे ही कल आपको 22,500 पे एसएल यूज करना है कि मान लो एंट्री तो दे दी मार्केट ने यहाँ पे आपको, ठीक है, जैसे मान लो ये है, मैं लेवल चेंज ही कर देता हूँ, ठीक है, मान लो यहाँ पे 22,520 की जगह 22,500 पे हमें एंट्री मिल रही है। इन ग्रीन कैंडल्स को भूल जाओ अभी। मान लो मार्केट यहाँ आई, मार्केट ने यहाँ पे लेवल पे रेड कैंडल बना दी, जैसे ही यहाँ पे रेड कैंडल बनी आपने एंट्री कर ली कि भाई ट्रेड में एंट्री कर लो फॉल के लिए, लेकिन जैसे ही लेवल के अबव कोई ग्रीन कैंडल बन जाएगी ना, इससे एग्जिट हो जाओ इस ट्रेड से, यानी वो आपका एसएल है, यानी मार्केट लेवल के अबव जा चुकी है। आज ये लेवल नहीं था, यहाँ पे मत समझो कि आज एसएल लगा है, क्योंकि आज ये लेवल ही नहीं था। ये लेवल कल के लिए कैसे यूज करना है वो समझा रहा हूँ, होप क्लियर है। एंट्री कब बनानी है, जब रेड कैंडल बनेगी। सेकंड चीज, एसएल कब होगा, अगर लेवल के अबव कोई कैंडल क्लोज हो जाती है तो वो आपका एसएल होगा। तो ये सिंपल Nifty की बात हो गई। bank nifty की भी बात कर लेते हैं अब। चलिए bank nifty के सेटअप पे आते हैं। Nifty में कहीं कोई डाउट नहीं है ना। चलिए बात करते हैं bank nifty की। भाई क्या लेवल से क्या ट्रेड्स बन सकते हैं, मेजर लेवल और मेजर रेजिस्टेंस क्या है, 47,680। बार बार डेली काम कर रहा है ना लेवल, लोगों को अब ये लेवल दिखाई देगा, लेकिन मैं तो बहुत दिन पहले से बताता आ रहा हूँ आपको, इनफैक्ट 3-4 महीने पहले से बताते आ रहा हूँ, क्योंकि हम लेवल चेंज नहीं करते हैं यार। एक बार इतने रिसर्च करके लेवल निकाल देते हैं, मार्केट बार बार उन्हीं पे काम करती है। तो यही रेजिस्टेंस लेवल है भाई। अगर मार्केट को रैली करना है तो भाई रेजिस्टेंस को ब्रेक करना पड़ेगा, तब रैली आएगी bank nifty में, तब आपको बुलिश ट्रेड बनाने हैं और टारगेट होगा 47,940 से 48,000 का जोन। सिंपल क्लियर सेटअप है। ये लेवल है, ये लेवल जब ब्रेक होगा अपसाइड तो मार्केट में रैली आएगी bank nifty में, तब bank nifty बुलिश होगा और ये हमारा टारगेट होगा। सिंपल है, लेकिन एंट्री कब करनी है, जब लेवल ब्रेक होगा। आज तो नहीं हुआ है ना ब्रेक, आज तो रेजिस्टेंस फेस की है तो फॉल का ट्रेड था। जब लेवल ब्रेक होगा तब ये ट्रेड बनेगा। और डाउन साइड सपोर्ट क्या है, सपोर्ट 47,430 है, जिसपे मार्केट ने सपोर्ट लिया भी है। अब हमारी ट्रेंड लाइन का लेवल भी यही है, तो अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो bank nifty में फॉल आएगा और फिर फॉल में टारगेट 47,250 पहला और उसके बाद 47,000 लेवल। कल भी यही रेंज थी, आज भी उसी रेंज में क्लोज हुए हैं। भाई ये रेंज है 47,430 से 47,680। जब ये रेंज ब्रेक होगी तब बड़ा ट्रेंडिंग मूव आएगा, अदरवाइज किसी भी लेवल पे मार्केट रिवर्सल का साइन दे तो रिवर्सल प्ले करो। ट्रेंडिंग मूव के लिए लेवल ब्रेक होना चाहिए, रिवर्सल के लिए मार्केट आपको साइन दे। जैसे सपोर्ट वाला लेवल है वहां पे ग्रीन कैंडल बनाए, जैसे ये सपोर्ट का लेवल था, ब्रेकआउट के बाद ये सपोर्ट का लेवल है, मार्केट यहाँ आई, लेवल मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाई, तो यहाँ से एंट्री करो, बुलिश एंट्री, रैली कैच करो। और इसका एसएल क्या होता, अगर मान लो ये एंट्री आपने की, इसका एसएल क्या होता, कोई रेड कैंडल लेवल के बिलो बन जाती तो वो आपका एसएल होता, कोई कैंडल बनी ही नहीं है तो यहाँ पे कोई एसएल था ही नहीं, आपने अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया होगा। तो होप सेटअप क्लियर है। पहली सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पूरे एनालिसिस में क्या दिख रही है? लेवल्स। आपको इतनी आसानी से मिल रहे हैं ये लेवल्स, लेकिन इसके पीछे बहुत रिसर्च करते हैं यार हम, तभी ऐसे मार्केट इन लेवल्स पे काम कर रही है। अब देखो हमारे लिए सबसे मुश्किल चीज़ क्या है, हम बाकी लोगों की तरह डेली लेवल चेंज नहीं कर देते कि भाई मेरा ये लेवल काम नहीं किया मैं चेंज कर देता हूँ, ये लेवल काम नहीं किया चेंज कर देता हूँ। डेली लोग नए लेवल दे देते हैं ना, चेंज कर देते हैं। लेकिन हम क्या करके दिखाते हैं आपको कि भाई जो एक बार हमने लेवल्स निकाले हैं ना, हर बार मार्केट उन्हीं लेवल्स पे काम करेगी। तो समझो कितना मुश्किल है उन लेवल्स को उतने एक्यूरेट लेवल्स निकालना जो चेंज ना करने पड़े। तो आपको मिल रहे हैं तो इन चीज़ों का फ़ायदा उठाओ, और फ्री में दे रहा हूँ यार, कुछ पेड तो नहीं है। इनफैक्ट मैं तो कोर्स की भी बात नहीं करता हूँ, है हमारा डिटेल्ड कोर्स है, लेकिन आपको पता है मैं ज़्यादा प्रमोट करता ही नहीं हूँ। कुछ क्वेरीज आती है वैसे ही बोल देता हूँ आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपको डेली वीडियोस के थ्रू बहुत कुछ सिखाना चाहता हूँ। वहीं डेली परफेक्ट सेटअप दे देता हूँ। रेयरली आपको दिखता होगा मैं कोर्स की बात करता हूँ, वो इसीलिए है क्योंकि हम मेन पर्पस से डेविएट नहीं होना चाहते, क्योंकि मैं डेली वीडियोस के थ्रू आपको एनालिसिस दे तो रहा हूँ। कोर्स उन लोगों के लिए है जो सब कुछ ये सेल्फ करना चाहते हैं, वो सिर्फ Nifty bank Nifty में ट्रेड नहीं करते और बहुत जगह ट्रेड करते हैं, सब कुछ मार्केट में इन डेप्थ सीखना चाहते हैं, उन लोगों के लिए कोर्स है। अगर आप डेली इंट्राडे trading करना चाहते हो उसके लिए हमारी वीडियोस मोर देन इनफ है। फिर भी किसी को कोर्स चेकआउट करना है तो लिंक मैं आपको फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। वैसे हमारी daily videos more than enough है, वो आप डेली ही देखते हो यार, इससे बेटर लेवल्स, इससे बेटर सेटअप नहीं मिल सकता। तो फॉलो करो और मैजिक देखो। डेली कहता हूँ मैजिकल लेवल्स है, बस आपको फॉलो करना है। ट्रस्ट एंड ट्रेड की कहानी है, डेली वही चीज़ है। बहुत सारे लोग यही ढूंढते रहते हैं यार किस दिन लेवल पे काम ना करें तो हमें बोलने का मौका मिल जाए। बहुत रेयरली ऐसे लोगों को बोलने का मौका मिलता है, क्योंकि नेगेटिव लोग एक दो परसेंट ही है, बाकी 98% लोग ऐसे ही हैं जो यूज़ करना चाहते हैं, जो सीखना चाहते हैं और जो अप्रिशिएट करते हैं हमारी एफर्ट्स को। तो होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जाते जाते लाइक ज़रूर कर दें एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।